हमें पता है आपका सपना है राफेल की तरह उड़ान भरने का, हमें पता है आपका सपना है विक्रांत की तरह गहराइयों को मापने का। तो आपके इसी सपने को साकार करने के लिए Exampur Defence Warrior टीम लेकर आई है एयरफोर्स के लिए राफेल बैच और नेवी के लिए विक्रांत बैच, जिसमें आपको मिलेंगे six plus hour live classes, thousand plus hours total live classes, daily notes, P D Fs और साथ ही साथ स्पेशल प्रैक्टिस सेशन। तो अपने सपने को साकार करने के लिए आज ही डाउनलोड करें एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप को। धन्यवाद।
गुड मॉर्निंग, नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं सुजीत कुमार, मैथ्स फैकल्टी, आपका Exampur Defence Warrior पे स्वागत करता हूं बच्चों। तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बताइए कैसा चल रहा है, कैसी पढ़ाई चल रही है भाई? एग्जामिनेशन का माहौल बन गया है कि नहीं बन गया है, क्योंकि बहुत नज़दीक आपका एग्जाम आ गया है। कैसा फील कर रहे हैं, डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, क्या क्या सोच आपकी बन रही है आजकल इन दिनों में, वो भी मुझे बताइए। कहाँ कहाँ किस सब्जेक्ट में किस टॉपिक पे बात करें तो मैथ्स की बात कर लेते हैं, किस टॉपिक पे आपको कंफर्टेबल फील हो रहा है, किस पे थोड़ी सी दिक्कतें आपकी ज़्यादा चल रही हैं, तो ये बात भी आप लोग मुझसे शेयर कर सकते हैं, ताकि मैं एक्स्ट्रा क्लास लेके उनको कहीं ना कहीं आपकी कमियों को दूर करने का प्रयास करूंगा, है ना। चलिए भाई, तो फटाफट दोस्तों आओ क्लास में जुड़ो, हाजिरी लगाओ भाई। हाजिरी कैसे लगाते हैं मालूम ही आपको, और क्लास को शेयर और लाइक कर दो ताकि मैं भी बूस्टअप हो जाऊं और आपके लिए कुछ और विशेष बेहतर काम करने का प्रयास करूं। हर रोज ही करता हूं, लेकिन हर रोज मुझे भी बूस्टअप चाहिए आपकी तरफ से, जैसे आपको मोटिवेशन मेरी तरफ से चाहिए, मेरी तरफ से कंटेंट चाहिए, तो मुझे भी आपका साथ हर रोज यूं ही चाहिए। ये बरकरार रखेंगे हम एक दूसरे के लिए, तभी हम कुछ बेहतरी कर पाएंगे और आपके लिए एक अच्छा सा कार्यक्रम हो पाएगा हमारी तरफ से। देखो भाई सुनो, कल जो हमने एवरेज में काम किया है, एवरेज की डेफिनेशन पढ़ी है, फॉर्मूला पढ़ा है, कैसे एवरेज पे काम करते हैं, वो सारी चीज़ें सीखी हैं हमने, ठीक है। तो चलिए भाई <clears throat> अब हमको ये देखना है कि एवरेज का मीनिंग समझने के बाद अब उस पर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कैसे आएंगे। जो लास्ट मैंने कल आपको बताया था उससे आगे थोड़ा सा बढ़ना चाहता हूं, फिर हम इस चैप्टर में सही तरीके से काम कर पाएंगे। तो देखिए लास्ट बात मैं आपको ये डिस्कस करने वाला था या कर रहा हूं अब ये कि मानो कि एक एक्सपेरिमेंट और करता हूं। मैंने कुछ नंबर लिए one two three four four, कितने भी लगातार ले नंबर, जरूरी नहीं एक से शुरू हो, दो तीन चार पांच, जहां से भी शुरू करना है आप शुरू कर सकते हैं। तो क्या करना है भाई, करना ये है, मैंने चार लगातार नंबर लिए, मैं पूछना चाहता हूं जी इनका एवरेज क्या है, इनका एवरेज क्या है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं। आप कहो जी चार तीन सात दो नौ और एक दस, दस बटा में चार कर देंगे, दस बटा में चार कर देंगे, एवरेज आएगा जी ढाई, टू पॉइंट फाइव जी इनका एवरेज आएगा। दूसरा रास्ता ये भी तो है, एक दो तीन चार, देखिए यहाँ पे आगे जाने के लिए हमेशा एक एक जोड़ते रहे, यानी कि ये एक एपी बन गई, और एपी में तो first plus last by two हमारा आंसर बनता है। किसका बनता है दोस्तों? हाँ जी, एवरेज का बनता है। ये तो हम सीख चुके हैं, ये तो हम पढ़ चुके हैं। किसी भी एपी में, बोलो रिवाइज करूं, किसी भी एपी में जो एवरेज होता है वो फर्स्ट टर्म प्लस में लास्ट टर्म बाई टू होता है। जो किसी भी एपी में एवरेज निकालने का तरीका, या तो मिडल नंबर होता है एपी का एवरेज, या तो मिडल नंबर होता है, या फिर होता है जी फर्स्ट प्लस में लास्ट बाई टू होता है। तो इसमें हम ये कर पाएंगे। ओके, हाँ जी, ये जानकारी हमको है। आज इस पे पॉइंट क्या है अलग से वो बताइए, वो पे बात करते हैं आज। तो आज मुझे जो नया पॉइंट बताना है, सुनना, सभी ध्यान से सुनना, उसके बाद देखो हम आपस में वार्तालाप शुरू करेंगे। पहले इस पॉइंट को पूरा करना, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सब यहाँ टकटकी लगाए रखो, ध्यान लगाए रखो। मतलब मैं आपको यहाँ एक बहुत बेहतर बात बताने वाला हूँ। क्या बात है जी? One two three four five, मैंने एक नंबर आगे बढ़ा लिया, मैंने एक नंबर आगे बढ़ा लिया, मतलब एवरेज क्या होगी? अब की बार ये एवरेज होगी जी one plus five by two, यानी सिक्स बाई टू थ्री, ये एवरेज आ गई थ्री। ठीक है जी, अभी नहीं बात समझ में आएगी, एक और ले लो तो समझ में आएगी। वन प्लस प्लस नहीं थ्री फोर फाइव सिक्स, इसका एवरेज क्या आएगा? One plus six by two यानी साढ़े तीन आएगा। तो ये साढ़े तीन इसका हमारा क्या बन गया, इसका एवरेज बन गया, है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बात निकल गई। अगर आप समझ गए होंगे तो बहुत बढ़िया बात निकल गई। क्या निकल गई? बहुत बढ़िया बात, देखो क्या निकल गई, मैं चेक कर लेता हूं। मैं ये बता रहा हूं कि जितनी भी संख्याएं हैं उनमें अगली एक संख्या शामिल करोगे तो एवरेज में एक बटा में दो प्लस हो जाएगा। उनमें अगली दो शामिल करोगे, देखो अगली दो, तो इसमें प्लस में दो बटा में दो यानी कि एक जुड़ जाएगा। देखा आपने, बड़े ध्यान से देखो इसको, क्या ये बात समझ में आई आपको? फिर मैं आपसे बात करता हूं, देखो ध्यान से एक बार।
हाँ जी, आगे बात समझ दोस्तों, बोलो भाई अब बता सकते हो? हाँ सर हमको ये बात समझ में आ गई। सबको समझ में आ गई? सबको समझ में आ गई? नहीं समझ आई तो सुनो भाई, कुछ क्रमागत संख्याएं हैं, कुछ लगातार संख्याएं हैं, उन लगातार संख्याओं में अगली एक संख्या शामिल करोगे तो एवरेज एक बटा दो से बढ़ जाएगी। अगली दो संख्याएं शामिल करोगे तो पुराने वाली एवरेज में दो प्लस में दो बटा में दो प्लस हो जाएगा। यानी कि कुछ लगातार संख्याएं हैं, कितनी भी हैं, हाँ जी कितनी भी हैं, अगर मैं ऐसे नोट करके लिखूं, क्या ये जरूरी है कि जी वो वन से शुरू हो? नहीं। सुनना, नोट बाद में लिखूंगा, पहले एक्सपेरिमेंट एक और करने का मौका मिल गया। वो ये मिल गया कि मैंने शुरू किया जी तीन चार पाँच, इनका मैं एवरेज निकालना चाहता हूं, पाँच चार आएगा, है ना? क्यों? क्योंकि एपी में मिडिल होता है। मैंने अगली संख्या शामिल की तीन चार पाँच छः, तो देखो एवरेज कितना आया साढ़े चार। अगली एक संख्या इसमें शामिल की तो भैया एवरेज में प्लस में वन बाई टू शामिल हुआ। मेरा मन किया जी मैं सत्रह से शुरू करूँ, सत्रह अठारह उन्नीस, तो इसका एवरेज आएगा जी अट्ठारह। जब सत्रह अठारह उन्नीस और बीस शामिल करेंगे, चेक करके देखो आंसर अट्ठारह पॉइंट पाँच आएगा। क्यों? इनका जोड़ आएगा सैंतीस, सैंतीस बटा में दो एवरेज के लिए। क्या समझ में आया आपको? आपको ये समझ आना चाहिए कि जी कुछ कितनी, कुछ नहीं, कितनी भी लगातार संख्याएं हो, चाहे वो एक से शुरू हो चाहे वो दो सौ पंद्रह से शुरू हो, उन लगातार संख्याओं का कोई तो एवरेज होगा। मानो कि अब यहां पे लिखूंगा, अगली सीट पे लिखूंगा, अगली सीट पे मैं लिखूंगा, नोट ये होगा मेरे भाई, नोट ये है कि जैसे कुछ भी लगातार संख्या है x one comma x two comma x three up to x n, इन सब का सॉरी इन सब का जो औसत है मेरे भाई, मैंने वो ए मान लिया। समझ रहे हो? ध्यान से देखो, कुछ लगातार संख्याएं हैं, वो जरूरी नहीं एक से शुरू हो, मुझे नहीं पता ये एक्स वन क्या है, पर ये x one x two x n तक कुछ लगातार संख्याएं हैं, उनका औसत ए मान लिया मैंने। तो अगर मैं इस x one comma x two comma x n में अगली एक संख्या x plus one शामिल करूं, तो अब कोई मुझसे कहे जी इनका एवरेज बताओ, तो एवरेज होगा ए प्लस में वन बाई टू। यानी कि इन लगातार संख्याओं में आगे जितनी संख्याएं आप शामिल करोगे वो संख्याएं बटा में दो जुड़ जाएगा। ये इस ये इस नोट का मीनिंग है। वो जो पीछे हमने एग्जाम्पल्स देखे ना मेरे भाई, वो इन एग्जाम्पल्स में ऐसे ही, उन एग्जाम्पल से ऐसे ही ये नोट बनेगा। ये कहो कि इस नियम से ही वो एग्जाम्पल बने। एक की बात है, जैसे समझ में आए आपको वैसे समझ लो इस बात को। मतलब लगातार संख्याएं हैं, जितनी आगे आगे चाहे दस संख्याएं शामिल करो तो एवरेज में दस बटा दो यानी पांच की वृद्धि हो जाएगी। ये मीनिंग समझाया मैंने। बोलो भाई बात समझ में आई क्या? अब आप अपने कमेंट कर सकते हैं। अब मैं आपके कमेंट देख पाऊंगा कि हाँ जी किसको समझ आ गया किसको नहीं। जिसको समझ नहीं आया कमेंट कर देंगे, मैं रिपीट करूंगा। और मुझे लगता है कि ये बात तो इतनी हल्की है, आपके ऑलरेडी कमेंट आने शुरू हो गए। यस सर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, समझ में आ जाना चाहिए। अगर ये चीज़ आपको समझ आ गई तो आगे जो न्यूमेरिकल्स हैं, आगे जो एग्जाम्पल्स हैं, वो आपके लिए बड़ा ईजी हो जाएंगे, बड़ा सरल हो जाएंगे, मैं ये मानता हूँ। तो बोलो यहाँ तक की बात अगर सब बच्चों को क्लियर है तो भाई मैं आगे बढ़ना चाहूँ तो इस बात पर भी आप कमेंट करें, yes sir proceed, we are with. चलिए बताइए भाई, अगर सही है तो मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। और आगे बढ़ने से पहले भाई एक एग्जाम्पल और मेरा मन है कि मैं आपको बताऊं। जैसे अभी पीछे मैंने कहा <clears throat> one comma two comma three comma four comma five comma six comma eight थोड़ी आएगा, सेवन आएगा। इन सब का जो एवरेज आएगा वो कितना आएगा मेरे भाई? चार आएगा। कैसे? वन प्लस में सेवन, एपी में first plus last by two average कहलाता है। कितनी बारी हमने ये बात रिपीट कर ली है। इन सब का जो औसत आया वो कितना आ गया जी? चार आ गया। आप कहो जी ये तो हमको पता है, यहां से समझाना क्या चाह रहे हो? यहां से बेटा मैं ये बताना चाह रहा हूं कि अगर पीछे जो हमने बात सीखी कि इसमें एक नंबर एक्स्ट्रा डालोगे, एक नंबर अगला बढ़ाओगे तो एवरेज हो जाएगी साढ़े चार हो जाएगी ना। एक नंबर एक्स्ट्रा किया तो चार में एक बटा दो बढ़ जाएगा। ये बात तो सीख चुके हैं, फिर क्यों बता रहे हो? नहीं, बात ये नहीं बतानी, बात ये बतानी है कि जैसे हम नंबर बढ़ा रहे हैं बैक साइड छः सात और आठ कर रहे हैं, मैं कह रहा हूं मैंने अंतिम अंक को छोड़ दिया, इस सीरीज से मैंने अंतिम अंक को छोड़ दिया। अगर अंतिम अंक को छोड़ दिया तो एवरेज क्या होगी? छः और एक सात, सात बटा में दो साढ़े तीन। समझ में आई बात? उसी नियम से एवरेज घट जाएगी जिस नियम से एवरेज वापस बढ़ी थी। अगर अगली एक संख्या शामिल करोगे तो एवरेज में प्लस वन बाई टू होगा, अगली दो संख्या शामिल करोगे तो एवरेज में प्लस में टू बाई टू होगा, अगली एन संख्याएं शामिल करोगे तो एवरेज में प्लस में एन बाई टू होगा। यही मेरा नोट बता रहा है, यही मेरा सिस्टम यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि जी क्या करना है।
इन लगातार संख्याओं में, इन लगातार संख्याओं में अगली जितनी भी संख्याएं शामिल करोगे तो एवरेज बढ़ेगा, और कितना, जितनी अगली शामिल की है प्लस और वो संख्या बाई टू, वो संख्या बाई टू प्लस एन बढ़ा है तो एन बाई टू। लेकिन रिवर्स ऑर्डर में आओ, रिवर्स ऑर्डर में अगर अंतिम एक संख्या छोड़ी तो भैया एक बटा दो घट जाएगा। अगर मैंने कहा होता, ध्यान देना, अगर मैंने कहा होता एक दो तीन चार तक, मतलब दो छोड़ दी, तो इनका जो औसत आएगा वो देखो यहां से कितना आएगा, ढाई आएगा या ढाई आएगा। तो इसका मतलब क्या घटाओगे इनका एवरेज में से, देखो मैंने चार, अच्छा पांच तक तो लिखना पड़ेगा, पांच तक तो लिखना पड़ेगा ना, पांच तक लिखना पड़ेगा, अंतिम दो छोड़े ना, छह और सात, यहाँ सात छोड़े, यहाँ छह और छोड़ दिया, तो इस चार में से घटेगा क्या, कितनी छोड़ी है, दो, तो दो बटा में दो, तो एवरेज कितना आएगा, तीन आएगा। चेक करो, पांच और एक छह बटा में दो। आई बात समझ? अरे कुछ पल्ले पड़ रहा है भाई, बोल तो दो, कुछ बात पता लगी कि कि अगर ये एन संख्याएं हैं, अगली जितनी संख्याएं शामिल करोगे तो इस एवरेज में वो संख्याएं जितने भी हैं एक दो तीन पांच बटा में दो करके निकल जाओगे। नंबर एक, अगर यहां लास्ट पॉइंट से छोड़ते चलोगे, अगर यहां लास्ट पॉइंट से छोड़ते चलोगे तो एवरेज में कमी भी उसी तरीके से होगी। बोलो सही बात है, बोलो ओके हुआ कि नहीं हुआ, समझ पाए इस बात को? हाँ हाँ जी समझ पाए। फिर और क्या बता सकते हैं, और ये बता सकता हूं, एक दो तीन चार पांच छः, पांच तक लो ना, क्यों बड़ी बात कर रहे हैं, छोटी बात पे काम करते हैं। इन सब का एवरेज क्या आएगा मेरे भाई, इन सब का एवरेज आएगा जी तीन आएगा। देखो एक और पांच छः, छः के बटा में दो करेंगे तीन, तो हमारी एवरेज क्या आ गई तीन। अगली संख्या शामिल की तो एवरेज साढ़े तीन, अगर ये पांच छोड़ दिया तो एवरेज ढाई, उसी तरीके से घट जाएगी। लेकिन अगर मैं अंतिम छोर से, आखिरी पॉइंट से ना छोड़ के इसको छोड़ दूं तो दो तीन चार पांच, तो इनका एवरेज देखो कितना, बाई रूल टू प्लस में फाइव बाई टू, यानी आंसर कितना आएगा साढ़े तीन आएगा। तो भी एवरेज बढ़ जाएगी। कितनी कितनी, जितनी संख्याएं शुरुआत से आप छोड़ोगे एक, तो प्लस हो जाएगी एक बटा में दो। देखो भाई यहां थोड़ा सा कंफ्यूजन बनने की संभावना है, यहां थोड़ा सा कंफ्यूजन बनने की गुंजाइश है। कैसी गुंजाइश है सुन लो, कैसी दिक्कत होगी सुन लो।
सब कुछ एक जैसा सा लग रहा है हमको, ये तो याद रहेगा हाँ जी जोड़ और घटा होती है, लेकिन हम कंफ्यूज ना हो जाएं, हमको ये ना पता लगे कि जी कब प्लस करना कब माइनस। रिपीट करता हूँ, ध्यान देना सबके लिए वापसी कर रहा हूँ एक बारी। जिन बच्चों को अभी भी डाउट है अब दूर करना, जिनको डाउट नहीं है वो पक्का कर लेना। कैसे? एन लगातार संख्याएं हैं जिनका औसत ए है, अगली एक संख्या शामिल की तो एक बटा में दो एवरेज में जुड़ जाएगा, दो की तो दो बटा में दो, अगली के संख्याएं शामिल की तो एवरेज में a plus k by two हो जाएगा। एक बात, अगर अंतिम छोर से एक संख्या छोड़ी तो एवरेज में एक बटा दो घट जाएगा, जैसे बढ़ा था वैसे ही घट जाएगा। क्लियर? दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट क्या, अगर हम अंतिम छोर से ना छोड़े, स्टार्टिंग से छोड़ दें तो एवरेज, देखो अंतिम छोर से छोड़ने में एवरेज घटती थी, अंतिम छोर में बढ़ाने से एवरेज बढ़ती थी, ये तो एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री हो गए, उल्टे हो गए। ये क्या है, अगर स्टार्टिंग से छोड़ोगे ना तो एवरेज बढ़ेगी घटेगी नहीं, क्योंकि कम वाली चीज हट रही ना और बाकी चीजें बढ़ी हैं तो एवरेज बड़ी होएगी। क्या अंतिम सॉरी स्टार्टिंग से जितनी संख्या छोड़ोगे एक, तो एक बटा में दो बढ़ जाएगी। एक और छोड़ के देख लो, तीन चार पांच, ये और छोड़ के देख लो, तीन चार पांच का एवरेज चार होगा। देखो इसमें इस थ्री में प्लस होगा कितना, टू बाई टू। क्यों? मैंने जी पहली दो संख्याएं छोड़ी। बोलो बात समझ में आई क्या? इंपॉर्टेंट बात है ये। बोलो इतनी सी बात आपको समझ में आई है कि नहीं आई है, ये पॉइंट क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ? It's up to now. अब ये बिल्कुल अप टू डेट है, इसमें कोई एरर मेरी तरफ से नहीं आना चाहिए, आपकी तरफ से क्या है एक बारी अब आप अपने कमेंट करके मुझे बता सकते हो कि हाँ सर इन पॉइंट में हम ओके रहेंगे, इनमें हमको कोई दिक्कत नहीं है। तो बेशक से चाहे तो आप हम आगे आप हमसे आगे काम इन पॉइंट पे करवा सकते हो, तो मैं बिल्कुल करवाऊंगा। बात इतने सी है, ये समझ लो भाई। बोलो समझ आ गया होगा? फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, क्योंकि ये एज ए रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए। नोट करोगे हो सकता समय लगे तो फटाफट इसको नोट ही कर लो ताकि दिक्कत ना हो आपको फिर। ठीक है, चलिए जी, अगर ठीक है तो मैं बढ़ता हूं आगे। और क्या है अगला पॉइंट, नया पॉइंट आपका क्या है वो मैं बता रहा हूं। अगला पॉइंट ये है भाई, देखिए अगला पॉइंट मैं आपको ना ये बताना चाह रहा हूं, इवन और ओड नंबर पे कुछ बात बताना चाह रहा हूं। जैसे मैंने कुछ संख्याएं ली, दो, चार, छह, आठ और ये दस। ये लिखा मैंने पहली, पांच सम संख्याएं, ध्यान से देखना, first first five even number, इनका ना औसत निकाल के देखो आप, इनका एवरेज निकाल के देखो तो क्या होगा, दो प्लस में दस बटा में दो जी छः आएगा, है तो छः आएगा। देखो पहली पांच सम संख्याओं का औसत आया छः। पहली देखो इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट लिखना इंपॉर्टेंट है। क्यों? हम ये बोलते हैं कि पांच सम संख्याओं का औसत, तो हमको क्या पता भैया वो पांच सम संख्याएं कौन सी होंगी, किस प्रकार की होंगी, आ, प्रकार की तो पता है कितनी बड़ी होंगी, हम हमेशा के लिए उनको पांच कैसे मान सकते हैं, सॉरी छह कैसे मान सकते हैं उनके एवरेज को, है कि नहीं बात ये। तो ये फर्स्ट लिखना बहुत जरूरी है। इसी प्रकार मैं लिखता हूं एक तीन पांच सात और ये जी नौ। ये क्या है? ये है जी पहली, ये है पहली पांच विषम संख्याएं, पहली पांच विषम संख्याएं, फर्स्ट फाइव इवन की जगह की बार क्या आ जाएगा, बाकी तो सारा as it is, first five odd number, first five odd number. भैया इनका एवरेज चेक करके देखो, नौ एक दस पांच तो पांच ही आया। आप कहो जी इससे क्या शिक्षा मिलती है हमको, आप कहो जी इससे हमको क्या पता लगेगा, इससे हम क्या समझें, क्या नोट लिखवाना चाह रहे हो। मैं आपके मैं आपसे ये कहूँगा कि आपके अंदर जो यहाँ पे अब थॉट्स डेवलप हो चुके हैं वो निकालो। पहली पांच सम संख्याएं हो तो उस पांच में एक जोड़ दो, वो उनका एवरेज। पहली पांच विषम हो तो वो पांच का पांच आंसर। यानी कि यानी कि नोट जो लिखोगे मेरे भाई ध्यान से देखते रहो, उसके बाद आज बात कर लेंगे, लेकिन आज पहले ये पॉइंट मुझे पूरा करने दो। नोट क्या है? नंबर एक, average of first n, average of first n even number, even number क्या होगा? चलिए भाई बात समझ में आई। थोड़ा सा देखिए टेक्निकल एरर, नेट इश्यू हो जाता है, क्या करें, आजकल बड़ी पंगेबाजी चल रही है ये, है ना, तो कोई इसमें इतनी समस्या की बात नहीं है, फिर से कनेक्ट हो जाते हैं, फिर से आ जाओ, फटाफट आओ, जुड़ो भाई सारे विद्यार्थी वापस। तो समझा मैं ये रहा था कि पांच सम संख्याएं लगातार है, लगातार नहीं बोलेंगे, पहली बोलेंगे तो एक जोड़ देंगे, जबकि ओड में पांच के लिए पांच ही होगा। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, average of first n even की जगह क्या लिख दूं मेरे भाई, ओड नंबर, ये हमारा एन का एन ही आएगा। बोलो बात समझ में आई तो, है ना। अब सब कनेक्ट हो गए वापस भाई, अब सब वापस कनेक्ट हो गए हैं मुझे लगता है।
नोट करो फटाफट, इन दोनों का स्क्रीनशॉट ले लो आप, फटाफट इन दोनों का स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि इसके बाद अब जो काम आप करने वाले हो इन फॉर्मूले पे कुछ ना कुछ विशेष आपको डिस्कशन मिलना है। तो पहले पता कर लो कि जी हमको आइडिया है इन इवन ओड का मीनिंग कैसे क्या निकलेगा। डन। चलिए भाई एक प्रश्न और पूछता हूं भाई, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं, लिखने वाला ही लास्ट है, उसके बाद ना हम अपने सीट पे काम करेंगे, अपने पीडीएफ पे काम करेंगे, ये लास्ट है तो देखते हैं कैसे होगा ये। मैंने आपको ये कहा find find sum of first first fifty one even number. मैंने अभी आपको बताया एवरेज के बारे में और पूछ लिया सम के बारे में। हिंदी क्या हिंदी है जी, प्रथम इक्यावन इक्यावन सम संख्याओं का योगफल बताएं। अगर मैं आपको कह देता एवरेज बताएं तो मानो कि मैं आपसे कहता, रुको भाई रुको भाई, मानो कि मैं आपसे कहता एवरेज बताएं तो इक्यावन का एवरेज क्या आता, हमको पता है जी एक जोड़ देते उसमें। बोलो इस नोट का यही फायदा है, बोलो इस नोट का यही फायदा है कि जी n थी तो वो कितनी बन गई, n plus one बन गई, तो यहाँ पे बावन बन गई। हमको एवरेज चाहिए नहीं। अरे बोलो भाई आइडिया लग रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, पचास सॉरी बावन बन गई, एवरेज बन गई। नहीं हमको चाहिए सम, हमको उनका टोटल सम चाहिए। तो सम क्या होता है, एवरेज, ऐसा ही होता है ना सम भैया, एवरेज को n से गुना करना होता है। <clears throat> तो एवरेज बावन और प्लस नहीं, I am sorry, it should be fifty one, तो ये होगा बावन इंटू इक्यावन। इसकी गुना कौन करेगा भाई, इसकी गुना अब वो करेंगे जो मुझसे नंबर सिस्टम पढ़ चुके हैं। क्या बताऊं नंबर सिस्टम में मैंने आपको एक बात बताई, it can be written as fifty one square plus में इक्यावन, ना तो ऐसे लिख लो भाई, इक्यावन प्लस में इस बावन को और गुना में इक्यावन, यहां गुना हुआ तो इक्यावन, यहां गुना हुआ तो इक्यावन स्क्वायर। अब हर कोई विद्यार्थी रिस्पॉन्ड करेगा, अब हर कोई विद्यार्थी इसका आंसर देना चाहेगा। इसका आंसर इक्यावन का स्क्वायर में इक्यावन जोड़ना होगा। तो बताओ क्या भाई नंबर सिस्टम में मैं आपको इक्यावन का स्क्वायर नहीं सिखा के आया हूं, पचास बीस, पचास के आसपास, आधा पच्चीस, कितना ज़्यादा जी, एक ज़्यादा। बोलो एक का स्क्वायर करते हैं तो क्या आता है वन, लेकिन हमको क्या लिखना होता है याद है, डबल डिजिट लिखना होता है, बोल तो नहीं गए, जीरो वन, और यही है किसमें जोड़ दिया तो कितना बन गया जी छब्बीस जीरो एक। आंसर नहीं है, रुके रहो। इक्यावन कौन जोड़ेगा? तो भैया इसमें इक्यावन भी जोड़ना पड़ेगा, तो ये बन गया टू फाइव सिक्स टू हमारा आंसर होगा। यानी कि इस लिखे गए प्रश्न का जो आंसर होगा वो होगा दो छः पाँच दो, छब्बीस छब्बीस दूना बावन। कितनी बढ़िया है देखो, छब्बीस का डबल बावन है, क्या वन टू का रेशो बन गया। वेरी गुड, समझो पॉइंट को। देखो ये हमने जो पीछे इवन ओड इकट्ठा किया है भाई, पीछे इवन ओड के बारे में जो बात की है उनसे हमको इस तरीके से पार पा लेना है। बात समझ आई? बोलो। अब इस बात पे आप कमेंट कर सकते हैं कि हमको समझ आया कि नहीं आया। फटाफट इसको देखो, फटाफट इसको चेक कर लो कि हमको इसी आ गया कि नहीं। इसके बाद इसके बाद अब मैं आपको पीडीएफ पे लेके चलूंगा और उस पीडीएफ पे आपको हिंदी इंग्लिश लिखने का झंझट खत्म होगा, स्टेटमेंट लिखी होगी, हम प्रॉपरली उसको आगे सोल्व करना चाहेंगे, वो बात होगी। ठीक है भाई, नोट हो गया, समझ आ गया? तो भाई मुझे एक मिनट का समय लगेगा, आप कंटिन्यूएशन में बने रहे, मुझे एक मिनट का समय लगेगा, मैं आपके लिए वो पीडीएफ एक बारी निकाल लेता हूँ, उसको सोल्व करेंगे फिर। चलिए भाई एक मिनट दो मुझे।
हाँ जी, welcome back, welcome back. थोड़ा सा समय लग गया उसके लिए भैया, कुछ नहीं उसके लिए। देखो प्रश्न देखो, उसके लिए क्या होना है, इतना वेट अब कर सकते हो क्योंकि इसके बाद अब जो मिलने वाला है वो आपके लिए बहुत बेहतर काम करने वाला हूँ। चलिए भाई आइए, फटाफट आइए। क्या पढ़ने में आ रहा है सबसे पहले बताओ, क्या पढ़ के सुनाऊं? क्या कहते हैं देखो, कक्षा दस के खंड ए के बत्तीस छात्रों का औसत साठ, यहां पकड़ो, ए में बत्तीस विद्यार्थी हैं जिनका औसत साठ है, तो गुना करो, टोटल कितना आ गया जीरो, छह दूना बारह, अट्ठारह एक उन्नीस, ए का। भैया बी का टोटल देखो क्या आएगा, बी का टोटल देखते हैं। कहते हैं भैया उसी खंड में दसवें कक्षा दस में ही सेक्शन बी में चालीस छात्रों का, छात्र है जी चालीस और औसत है जी उनका तैंतीस, तो उनका टोटल बन गया जीरो चार तीन बारह, बारह एक तेरह। भाई टेंथ में दो सेक्शन है, ए और बी। ए में बत्तीस विद्यार्थी साठ अंक औसत लेके आए तो टोटल उन्नीस सौ बीस, बी में चालीस विद्यार्थी तैंतीस लेके आए तो तेरह सौ बीस टोटल। कहते हैं दोनों कक्षाओं का औसत ज्ञात करें। अब दोनों कक्षाओं का औसत के लिए सबसे पहले दोनों कक्षाओं का टोटल तो बना लें, जीरो चार नौ तीन बारह, हाँ, और ये आ गया बत्तीस, बत्तीस सौ कितना आ गया चालीस, बत्तीस सौ चालीस अगर ये हमारा आ गया है, और विद्यार्थी कितने हो गए बत्तीस इसमें है जी, चालीस इसमें है, तो विद्यार्थी आ गए बहत्तर। ये बहत्तर का टोटल आ गया, ये बहत्तर का टोटल आ गया। हमको चाहिए जी एवरेज। बोलो एवरेज क्या होता है मेरे भाई? टोटल जोड़ तीन हजार दो सौ चालीस डिवाइडेड बाई क्या सेवेंटी टू।
डिवाइडेड क्या होगा, सेवेंटी टू होगा। देखो भाई वैसे आइडिया लगाना चाहो तो लगा लो, ये है दो, ये है जीरो, दो और जीरो का नंबर सिस्टम में आप कनेक्शन लेके आए हो। जीरो कब बनता है, जब दो और क्या हो, पांच हो। यहाँ पांच मुझे एक में ही दिख रहा है, किस में दिख रहा है, पैंतालीस में। चेकिंग कर लेते सही है कि नहीं भाई, काटो देखो इससे किससे कट रही है, ये कट रहा नौ से, नौ से कटता है आठ से, आठ नौ बहत्तर, आठ चार बत्तीस और जीरो आठ पाँच चालीस। फिर भैया नौ पाँच पे नहीं जाएगा, नौ चार छत्तीस, तो कितना बचेगा चार, अरे कट गया, देखो बिल्कुल सर्टिफाई हो गया, बिल्कुल सर्टिफाइड हो गया कि जी हमारा आंसर जो आएगा वो आंसर आएगा दोस्तों कितना, वो आएगा जी फोर्टी फाइव आएगा आंसर। ठीक है, तो देखो बहुत बड़ी कैलकुलेशन नहीं थी, मामूली सी बात थी, इजी तरीके से हम करके ऐसे निकल सकते हैं। Are you getting my point? Done, good. चलिए भाई, चलिए मैं अगले पे आपको लेके चलता हूं, क्या कहता है अगला देखते हैं भाई, अगला दिखाओ भाई, अगला क्या कहता है, नंबर सेकंड, नंबर सेकंड क्या कहता है, चलिए देखते हैं भाई। कहते हैं किसी कक्षा के विद्यार्थियों का औसत अड़सठ है, पूरी कक्षा में मिला के एवरेज आया अड़सठ, छात्राओं का औसत अस्सी है, छात्रों का औसत साठ है। देखो भाई यहां आओ, जो नंबर ऑफ बॉयज हैं, जो नंबर ऑफ गर्ल्स हैं, उनका देखो छात्राओं का यानी लड़कियां होशियार हैं, अस्सी औसत आया, लड़के पता नहीं क्यों नालायक होते हैं, हैं उनका साठ आया, और पूरी क्लास का जब एवरेज करके देखा तो अड़सठ आया। तो ये बीच में क्या लिखा गया भैया, अड़सठ लिखा गया, और ऐसे माइनस कर दिया। भाई मैं लगा रहा हूं एलिगेशन, मैं लगा रहा हूं यहां पे एलिगेशन, एलिगेशन मिक्सर है आप कहो जी एलिगेशन मिक्सर तो उसमें लगता है, किसमें, दूध पाने वाले प्रश्न में लगता है, नहीं, एलिगेशन हर उस एलिगेशन हर उस प्रश्न में लग सकता है जिसमें दो अलग अलग चीजों को मिला के ऑन होल रिजल्ट निकाला जाए। एलिगेशन की खासियत होती है जो ये मिडल में लिखा जाता है ना, ये भैया एक से बड़ा होता है, एक से छोटा होता है, किसी से बड़ा किसी से छोटा होगा, चलेगा, हाँ जी चलेगा। अब अब हमको एक वैरायटी ये साठ वाली थी, एक वैरायटी अस्सी वाली थी, जब इनका मिक्स करके ओवरऑल किसी ने निकाल के हमको बताया तो उन्होंने कहा जी आपका क्लास का औसत आ गया सिक्सटी एट। ठीक है जी, लिखने का तरीका समझ में आया। क्या कहते हैं, कक्षा में छात्रों का प्रतिशत ज्ञात करें, छात्रों का मतलब बॉयज का। देखो भाई जब इनको ऐसे माइनस कर देंगे तो भैया यहां पे आएगा कितना, आठ, अनुपात यहाँ पे कितना आएगा बारह, काटोगे तो बन जाएगा जी तीन अनुपात दो। देखो भाई ये अगर हमसे पूछते बी रेशो जी बताओ तो हम कहते जी तीन अनुपात दो है। या तो ये अनुपात पूछ सकते थे, या तो ये अनुपात पूछ सकते थे, या ये कह सकते हैं कि परसेंटेज बताओ। अब एक बात बताओ भाई, टोटल कितने विद्यार्थी हो गए? टोटल विद्यार्थी हो गए जी पांच, ठीक है। हमको उनमें से लड़के चाहिए, बॉयज चाहिए, कितने हैं जी तीन। परसेंटेज पढ़ा चुका हूं, सबको मालूम है, गुना में सौ करने से, और ये आंसर क्या बन जाएगा साठ बन जाएगा। पांच से काटेंगे बीस पे और बीस गुना में तीन साठ। बोलो कैसा रहा? अब बताओ कि हाँ सर जरूरी नहीं है कि हम इसको एवरेज वाले सिस्टम में ही ऑपरेट करके काम करें, क्योंकि एवरेज वाला फिर देखो हमको मानना पड़ेगा ना कि यहाँ पे टोटल ये और रेशो निकालने के लिए एलिगेशन के अलावा कोई रास्ता नहीं था हमारे पास। तो जब तक number of boys number of girls ना पता हो तो हमको कैसे आइडिया लगेगा आगे। तो इस आइडिया को क्लियर करने के लिए, अब इस आइडिया को आगे क्लियर करने के लिए हमको एलिगेशन लगाना ही पड़ा। तो एलिगेशन कब लगता है? जब दो वैरायटी को मिला के एक रिजल्ट निकालना हो तब लगता है। और I think ये चीज़ आपकी जेब में है कि मामूली सा सवाल बन जाएगा अगर एलिगेशन लगा दिया तो। ठीक है भाई, बोलो बात समझ में आ गई होगी। अगर ये पॉइंट समझ में आ गया है, ये बात समझ में आ गई है, तो फटाफट एक बार कमेंट कर दो भाई कि यस सर हम आगे बढ़ने को तैयार हैं। बोलो तैयार हो तो देखिए क्लास का समय अब हमारा एंड होने वाला है, फटाफट इस पे भाई ध्यान दो, फटाफट कमेंट करके आगे निकलो। मैं भी अगले प्रश्न पे देखो आपको लेके चल रहा हूं ताकि कुछ थोड़ा सा काम एक्स्ट्रा आपके लिए मैं कर पाऊं। चलिए जी <clears throat> number तीन किधर गया भाई, तीन किधर गया? अच्छा कोई बात नहीं, बाद में आ जाएगा, वो थोड़ा आगे पीछे हो गया लगता मुझे। इसको देख लेते हैं या अच्छा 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 चलो एक गायब है, कोई दिक्कत नहीं है, चेक कर लेंगे उसको। इस पे आओ, देखो क्या कहते हैं, पढ़ो भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न वाली कैटेगरी में शामिल कर लिया मैंने इसको। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। कैसा इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई? मैंने आपको बताया है एवरेज का मीनिंग। देखो भाई एवरेज का मीनिंग होता है सबका बराबर हिस्सा। बोलो पहली क्लास में बताया था, सबका बराबर हिस्सा is called average. जो बच्चा इसको इस नियम से करेगा, किस नियम से कि जी सबका बराबर हिस्सा, तो ये रहेगा उसके लिए इजी, और जो नहीं हम तो इंटू इंटू खेलेंगे उसके लिए रहेगा ये मुश्किल। तो क्यों ना इजी की बात करें। और आप मान भी चुके हो, समझ भी चुके हो कि एवरेज का मतलब क्या होता है जी, बराबर हिस्सा। देखो क्या कहते हैं, किसी कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं, पचास विद्यार्थी हैं, उनका औसत वजन है पैंतालीस किलो। मैं यहां सोल्व कर रहा हूं इसको, देखो पचास विद्यार्थी हैं भैया जिनका औसत वजन है पैंतालीस किलो।
जब एक विद्यार्थी कक्षा से चला जाता है, इसमें से एक चला गया तो विद्यार्थी कितने रहे? विद्यार्थी रहे जी उनचास। एक विद्यार्थी जो बाहर गया वो कुछ वजन तो लेके गया होगा, जो उसका अपना वजन है वो तो लेके बाहर गया होगा, है ना। उसकी वजह से क्या हुआ, बाहर चला जाता है और औसत वजन सौ ग्राम कम हो जाता है। सुनो भाई, एवरेज का मतलब होता है सबका बराबर हिस्सा। जो वो विद्यार्थी बाहर गया है, अगर वो पैंतालीस किलो का ही बाहर जाता, देखो इनकी एवरेज दे रखी है हमको कितनी, इनकी एवरेज दे रखी है हमको पैंतालीस किलो, पैंतालीस किलो का ही वो बाहर जाता तो ये बाकी उनचास अपने आप एक दूसरे का सहारा लेके पैंतालीस एवरेज के रहते। लेकिन इसकी वजह से इसकी वजह से इन रहने वाले उनचास में कमी आ गई। कमी कहाँ गई? ये आ गई, कमी आ गई। इसका मतलब ये पैंतालीस से ज़्यादा का बाहर गया, इसका मतलब ये पैंतालीस से ज़्यादा का बाहर गया। पॉइंट समझ रहे हो? अगर ये पैंतालीस का ही जाता तो एवरेज नहीं हिलती, क्यों? सबका बराबर हिस्सा है, पैंतालीस से पैंतालीस से लेके बाहर गया तो उस बाकी ग्रुप का भी पैंतालीस एवरेज रहता। इसकी वजह से बाकी रहने वालों में कमी आई। कितनी कमी आई? सौ ग्राम की कमी आई। सौ ग्राम की कमी एक बंदे में आई, दो में दो सौ की, तीन में तीन सौ की, उनचास बंदे बचे हैं, उनचास विद्यार्थी बचे हैं। तो भाई ये हमारा आंसर आ गया। तो ये आ गया जी हमारा आंसर। बस इसकी शकल सुधार दो, यानी कि पैंतालीस किलो तो ये, और इसकी गुना करके देखो उनचास सौ ग्राम्स, यानी कि जी चार पॉइंट नौ किलो। और ये वो विद्यार्थी ये वो विद्यार्थी बाहर चला गया, उसका वजन पैंतालीस में चार जोड़ोगे उनचास पॉइंट नौ, देखो ये पड़ा जी हमारा आंसर उनचास पॉइंट नौ हमारा आंसर हो जाएगा। बोलो भाई ध्यान से देखो, बढ़िया लगा। इसमें अगर आपको एक्स मान के इंटू डिवीजन खेलोगे तो बहुत बहुत देर लग जाएगी, फायदा नहीं है। कंपटीशन स्टाइल से काम करो, फटाफट देखो और कमेंट करके बताओ मुझे भाई। चलिए भाई समझ आ गया, बहुत बढ़िया भाई। तो चलिए भाई उम्मीद करता हूँ क्लास आपको समझ आ गई होगी। तो अब मिलते हैं कल, इसी को आगे बढ़ाएंगे, पढ़ के आना इस क्लास को ताकि अगली क्लास में आपको बेहतर बैकअप मिल पाए। ठीक है भाई, चलिए मिलते हैं कल। Thank you, tata, take care.
हमें पता है आपका सपना है राफेल की तरह उड़ान भरने का, हमें पता है आपका सपना है विक्रांत की तरह गहराइयों को मापने का। तो आपके इसी सपने को साकार करने के लिए Exampur Defence Warrior टीम लेकर आई है एयरफोर्स के लिए राफेल बैच और नेवी के लिए विक्रांत बैच, जिसमें आपको मिलेंगे six plus hour live classes, thousand plus hours total live classes, daily notes, P D Fs और साथ ही साथ स्पेशल प्रैक्टिस सेशन। तो अपने सपने को साकार करने के लिए आज ही डाउनलोड करें exampur ऑफिशियल ऐप को। धन्यवाद।